नमस्कार सभी दोस्तों को, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी 24 Official पर। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Psychology, जिसे आप हिंदी में मनोविज्ञान कह सकते हैं। आप इस विषय के बारे में अच्छे से जानते होंगे यदि आप किसी भी अध्यापक संबंधी परीक्षा से जुड़े हैं, चाहे वो किसी भी राज्य का टेट एग्जाम हो या फिर T S S B K V S की परीक्षा हो। तो सबसे पहले बात करेंगे हम कि Psychology जो मनोविज्ञान शब्द है वो आया कहाँ से और इसकी History क्या है, इसका विकास कैसे हुआ। वैसे तो हमारा जो अध्ययन विषय है वो क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान है और बाल मनोविज्ञान है, या फिर इसे आप बाल विकास भी कह सकते हैं। वैसे तो जो मनोविज्ञान का क्षेत्र है काफ़ी बड़ा है, लेकिन जो हमारे अध्ययन विषय हैं इसके वो कौन-कौन से हैं, शिक्षा मनोविज्ञान और बाल मनोविज्ञान। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पूर्व में केवल एक विषय हुआ कर हुआ करता था जिसे आप दर्शन शास्त्र कह, कहते हैं, इंग्लिश में उसे फिलॉसफी कहा जाता है। जितने भी आपके जो आधुनिक समय में विषय हैं उन सभी का जो उद्गम स्थल है वो क्या माना जाता है, दर्शन शास्त्र माना जाता है। हमारे जो अरस्तु हैं, अरस्तु के बारे में आप सभी जानते होंगे, वो एक प्रमुख दार्शनिक थे। ऐसा कहा जाता है कि मनोविज्ञान जो है वो दर्शन शास्त्र से आया, दर्शन शास्त्र से अलग हुआ मानसिक दर्शन, मानसिक दर्शन से फिर आया मनोविज्ञान। दर्शन, मानसिक दर्शन से मनोविज्ञान को अलग करने वाले कौन थे, विलियम जेम्स। ध्यान रखना, पूछा जाता है कि दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को अलग करने वाले वैज्ञानिक कौन थे, तो विलियम जेम्स। लेकिन मनोविज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, रुडोल्फ गोएकले ने पंद्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सर्वप्रथम मनोविज्ञान का शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था रुडोल्फ गोएकले के द्वारा। ये तो हुई इसके शब्द की उत्पत्ति की बात। फिर आगे बात करते हैं कि इसका अर्थ क्या है। जैसा कि आप सभी को पता है, मनोविज्ञान को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, Psychology। Psychology दो शब्द से बना है, साइक प्लस लोगोस। ये एक लैटिन भाषा का शब्द है। अब कई बार क्या होता है कि लैटिन भाषा की जगह या तो ग्रीक लिखा जाता है या फिर यूनानी, और ऑप्शन में क्या है कि लैटिन भाषा होता नहीं है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो लैटिन भाषा है वो ग्रीक प्लस यूनानी भाषा का जो सम्मिलित रूप है उसे ही लैटिन भाषा कहा जाता है।
तो लैटिन भाषा में जो साइक का अर्थ क्या होता है? आत्मा, जिसे आप इंग्लिश में साउल कहते हैं, और लोगोस का अर्थ होता है स्टडी, अध्ययन करना। तो इस प्रकार Psychology शब्द का अर्थ क्या हुआ? आत्मा का अध्ययन। सर्वप्रथम इसका जो अर्थ था Psychology का यही था, आत्मा का विज्ञान। लेकिन धीरे धीरे समाप्त होता गया और मनोविज्ञान का विकास होता गया, वो हम आगे चल के जानेंगे। अब हम पढ़ते हैं शिक्षा मनोविज्ञान। यदि हम शिक्षा शब्द शब्द का अर्थ जानें तो इंग्लिश में से क्या कहते हैं? एजुकेशन। एजुकेशन भी लैटिन भाषा के दो शब्द से बना है, ई और डूको, जिसका ई मीन्स होता है अंदर, डूको मीन्स बाहर निकालना, अंदर से बाहर निकालना। तो शिक्षा के द्वारा क्या है, जो व्यक्ति के अंदर के व्यक्ति के अंदर जो प्रतिभा, जो ज्ञान, जो अर्थ छुपा होता है, उसे हम क्या है, बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। यही शिक्षा का तात्पर्य होता है। तो सबसे पहले इसे क्या है, मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा गया। कब? सोलहवीं शताब्दी में, कि यह आत्मा का विज्ञान है। लेकिन जैसे जैसे ये बात फैली तो क्या लोगों में कौतूहल का विषय बना कि आत्मा जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम जान नहीं सकते, जिसे हम छू नहीं सकते, उसका अध्ययन हम कैसे कर सकते हैं। इस बात का जो समर्थन करने वाले कौन थे? प्लूटो, सुकरात, अरस्तु और डेकार्टे। आप ऐसे याद रख सकते हैं कि अरस्तु थे, एक शादी में गए, वहाँ उसने प्लेट ली, प्लेट लेके इतना खाया कि उसे डकार आने लगी। तो अरस्तु, प्लूटो और डेकार्टे, सुकरात इसके क्या थे? समर्थक थे। लेकिन सत्रहवीं शताब्दी आते आते क्या है, ये डेफिनेशन समाप्त होने लगी, क्योंकि इसका विरोधाभास होने लगा कि आत्मा जो क्या है कि हम जिसको जान नहीं सकते, पहचान नहीं सकते, हम उसका अध्ययन नहीं कर सकते। फिर सत्रहवीं शताब्दी में इसकी नई डेफिनेशन आई, जिसे कहा जाता है मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है। फिर क्या कहा गया इसे? चेतना का विज्ञान। नहीं, चेतना का विज्ञान से पहले यहाँ एक मिस्टेक हो गई लिखने में, इसे मन या मस्तिष्क का विज्ञान कहा गया सत्रहवीं शताब्दी में। यहाँ आप हेडिंग लगा के लिख लेना, मन या मस्तिष्क का विज्ञान सत्रहवीं शताब्दी में कहा गया। तो उसका भी विरोध होने लगा, क्योंकि लोगों ने कहा कि हम किसी के मन को कैसे जान सकते हैं। जैसा कि आपने सुना होगा कि मेरा भीतरला मन कुछ और कहता है, बाहर का कुछ और कहता है। तो भीतरला मीन्स अंदर का, देहाती भाषा में कहते हैं भीतरला मीन्स अंदर का और बाहर का। मन दो प्रकार के हो सकते हैं, हम किसी के बाहर के मन को तो जान सकते हैं, लेकिन उसके अंदर क्या चल रहा है इसको हम कैसे पहचान सकते हैं। तो ये परिभाषा भी सत्रहवीं शताब्दी जाते जाते अठारहवीं शताब्दी तक चली और ये क्या है, उन्नीसवीं शताब्दी आते आते समाप्त हो गई। फिर इसे कहा जाने लगा चेतना का विज्ञान। जैसे ही चेतना शब्द आया तो एक मनोवैज्ञानिक थे मैकडूगल, आपने अच्छे से नाम सुना होगा उनका, विलियम मैकडूगल, वो काफ़ी चिढ़ गए। तो कैसे चिढ़ गए? उन्होंने क्या है कि चेतन, अर्धचेतन, अचेतन मन की तीन अवस्थाएँ बताई थी। तो उन्होंने कहा था कि जो हमारी चेतन मन है वो केवल हमारे मन का क्या कितना भाग है, एक बटे दस भाग है, बाकी नौ बटे दस क्या है, अचेतन है, जिसे हम जान नहीं सकते, पहचान नहीं सकते, तो हम उसका अध्ययन कैसे कर सकते हैं। इसी से चिढ़कर उन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसे आउटलाइन ऑफ Psychology नाम दिया गया। उसके पेज नंबर सोलह पर इस बात का बहुत अच्छे से जिक्र किया गया है। यदि आपको कभी मौका मिले तो आप उस पुस्तक को अच्छे से पढ़ना। और इसके समर्थक कौन थे? विलियम जेम्स, जेम्स अली और वुंट भी इसके समर्थक थे। लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी जाते जाते ये क्या है, इसका भी डेफिनेशन ये भी समाप्त हुई। और फिर आया व्यवहार का विज्ञान। बीसवीं शताब्दी में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा गया। इसके जो समर्थक थे स्किनर थे, वॉटसन थे, वुडवर्थ थे, और ये अब तक चला गया। फिर इनकी यदि हम डेफिनेशन की बात करें तो मनोविज्ञान व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है। किसने कहा था? स्किनर। जैसे कि आपको पता है स्किनर एक प्रमुख व्यवहारवादी हैं। दोस्तों आगे बात करते हैं हम शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में। तो शिक्षा व्यवहार का परिमार्जन करना, मनोविज्ञान क्या होता है, मन चेतना तथा व्यवहार का अध्ययन करना। तो इस प्रकार इसका जो डेफिनेशन हुई, इसके जो समर्थक मैंने आपको बताई कब कौन सी शताब्दी में से क्या कहा गया। तो इसकी कुछ प्रमुख कोटेशंस हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं जो आपको परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। तो मनो मनोविज्ञान व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है, ये किसने कहा? स्किनर ने। दूसरी जो कोटेशन है इसकी, जो परिभाषा है महत्वपूर्ण, वो क्या है? स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। ये किसने कहा? स्किनर ने कहा। कॉल सेकनिक ने क्या कहा था मनोविज्ञान के बारे में? मनोविज्ञान के सिद्धांतों एवं परिणामों का शिक्षा के क्षेत्र में अनुप्रयोग ही शिक्षा मनोविज्ञान है। शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में ये शब्द किसने कहे? कॉल सैनिक के अनुसार।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान की अध्ययन विधियों के बारे में। एक प्रश्न आपसे बहुत बार पूछा जाता है कि मनोविज्ञान की सबसे पुरानी विधि कौन सी है, तो उसे वो कौन सी है? अंतर्दर्शन विधि मनोविज्ञान की सबसे पुरानी विधि है, जो कि निरीक्षण विधि है। बहिर्दर्शन विधि इसके बाद की है, लेकिन यदि सबसे पुरानी पूछी जाए तो अंतर्दर्शन विधि है। फिर है आपकी विवरणात्मक विधि, तुलनात्मक विधि, परीक्षण विधि, मनोविश्लेषणात्मक विधि, ये सब विधियाँ इनके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे बाद में, लेकिन आप अभी केवल इनका नाम जान सकते हैं, क्योंकि ये आपको समझनी बहुत डीपली पड़ेंगी, तभी आप परीक्षा के दौरान क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। बाल मनोविज्ञान व बाल विकास के बारे में हम चर्चा करेंगे अब कल। तो दोस्तों, ये वीडियो यदि आपको पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें या और कमेंट करके बताएं कि ये आपको वीडियो कैसे लगी। आपकी प्रतिक्रिया के बाद, आपके फीडबैक के बाद ही हम नेक्स्ट वीडियो जारी करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू.